दोस्तों क्या आप कोकम के लाब के बारे में जानते हैं आईए आज हम आपको बताते हैं स्वास्त से जुड़िये कोकम के लाब लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और क्लिक कर ले बेल आइकन पर जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे दोस्तों कोकम गोवा और गुजरात में पाया जाने वाला फल है ये एक बेर की तरह होता है जो शरीर को शीतलता के साथ साथ स्वास्त लाब देता है आखिर क्या है कोकम? कोकम की पैदाईश कौंकर प्रांत की है इसका इस्तमाल करने से पहले इसे सुखा कर संगरक्षत किया जाता है याद रखे कोकम को काटा नहीं जाता बलकि पानी में भिगोया जाता है और उससे जो सार निकलता है वो खटा मीठा स्वात देता है कोकम फाइबर से भरपूर होता है इसमें नाम मातर की कैलरीज होती है कोकम में कॉलेस्ट्रॉल और साचुरेटिड फैट बिल्कुल नहीं होता विटमिन सी की मातरा उच्छो होती है एंटी ऑक्सिदेंट्स भरपूर होते हैं इसके अलावा इसमें मैंगनीशियम, पोटेशि रह जाए तो आप इसे चान कर सुभे शाम सौ मिली लीटर सेवन करें इससे आपका वजन कम होगा दस्त हो गए हैं तो कोकम के फलों का चून एक गिलास ठंडे दूद में मिलाकर पीने से जल्दी आराम मिलता है ठंडा दूद इसलिए क्योंकि गरम होने पर दूद खराब ह और ये दस्त कारक भी हो सकता है दोस्तों गर्मी के पेय में कोकम के सार के साथ बना मिश्रित पेय कोकम का शर्बत आपको लू लगने से बचाता है कोकम का सेवन नियूरोनल विकास की क्रिया में भी मदद करता है साथी ये फ्री रेडिकल्स को निश्क्रिय करके दिमाग को डामेज होने से रोकता है दोस्तों कोकम का शर्बत इम्म्यूनिटी बढ़ाता है इसके अलावा सर्दियों में अक्सर होट फटते हैं कोकम का तेल लगाने से आराम मिलता है महुए के फल का तेल लगाकर सिकाई करने के साथ साथ कोकम का तेल लगाने से आपको लाब मिलेगा दोस्तों ये थे कोकम के स्वास्थ लाब। अगर आपको लगता है कि हमारी ये जानकारी आपकी सेहत के लिए बहुती फायदेमन थी तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। देखते रहें लोटस आयरवेदा इंडिया।